मैं जान और मेरे प्यारी मामा मैं जान और मेरे प्यारे बाबा दादी मा सीट मर्यम अकलमन भाई हमारी है प्यारी है स्वीट फैमली मैं जान और हूँ पाँज साल का जानता गीत हूँ सारी ताल का अच्छी है प्यारी है हमारी फैमली मिसाली है न्यारी है सारी फैमली अबनी किक करो पिर से याँ खेल रहे हैं तुम लोग हाँ हाँ, फरहान अंकल हाँ फरहान अंकल तुम लोगो को समझ नहीं आती कितनी दफ़ा मना किया है कि यहां पे मत कहलाी करो फरहान अंकल और कोई जगा नहीं है हम तो हर रोज यही पर खहलते हैं मुझे जवाब दे रहे हूँ आगे से अगर खेलना ही है तो खामोशी से खेलो ताके मैं भी थोड़ा आराम कर सकूँ समझ में आई तुम लोगों को मेरी बात ठीक है फरान अंकर, प्रॉमिस, खामोशी से खेलेंगे है ना दोस्तों? आँ, ठीक है, चलो फिर खेलो तोना, मेरी तरफ फैंको ठीक है, करता हूँ ऐसे नहीं करते तो ना तो भे कैसे करते हैं? सोर सेट करो बाल को मेर्थ, बाल को मेरी तरफ फैंको देखो, ऐसे करते हैं देखा तुमने, ऐसे के करते हैं? एक दबा मेरी तरफ और फैंको ठीक है एक लंबा से सांस लो फिर आप ओफ यह क्या किया अभी फरहान इंकल आ जाएंगे जान कहां जा रहे हो यहां आओ किसने किया है यह जल्दी बताओ किसने तोड़ा है यह शीशा हमने नहीं तोड़ा फरहान अंकल वो जान ने तोड़ा है तुम सब एक जैसे हो कहां है वो जान कहां गया वो जान जल्दी बताओ मुझे पर हाल अगल के खिटकी के शीशे तोड़ने की वज़ा से वो मुझे पर बहुत खुशा थे मुझे समझ नहीं आरी थी कि मैं क्या करूँ हेलो जान कैसे हो कह रियत है जान क्या हुआ? क्यों रो रहे हो? चलो भाई को बताओ क्या हुआ है शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकूँ वो भाई मैंने बॉल को हिट किया बॉल लगने के वज़से खिटकी का शिशा तूट गया फरहान अंकल की डर्ट की वज़से मैं यहां पर आ गया फरहान अंकल, हाँ, वो दुकान वाले जी वो ही, उनको बहुत गुसा आया वो ऐसे भी हम पर बहुत गुसा करते हैं और गुसे से कहा के कहा गया वो जान हम, ये तो वाकी बहुत गलत बात है मुझसे भी एक बार खिड़की का शिशा टूट गया था मेरे मुहले में ही, वो अंकल भी बहुत गुस्से वाले थे, मैं कई दिन उनके दर से चुपा रहा, घर से बाहर ही नहीं निकला फारूप भाई, आप मुझे क्या करना चाहिए? मैं क्या बता सकता हूं तुम्हें, मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा भाई, हाँ, बोलो जान, फरहान अंकल आये थे, फरहान अंकल, पज़ा नहीं, मैं खुद अभी आया हूं, क्यों, क्या हुआ है? नहीं, कुछ भी नहीं, रास्ते में मुझे तुम्हारे दोस्त मिले थे, तुम्हारा पूछ रहे थे, तुम जाओगे नहीं खेलने बाहर, नहीं, नहीं जाओगा, बल्के कमरे से भी नहीं निकलूंगा, हाँ, फरहान अंकल की डर की वज़ा से, मैं अपने दोस्तों के John, John, where are you? John? John? झाल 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 मुझेशा झाल कॉपण कॉपण तीम मुझे पता चला मेरे नाइट शोट पैल नहीं था इन्हीं कपड़ों मैं सो गया था गुड मॉर्निंग अम्मी गुड मॉर्निंग जान कैसे हो तुम ठीक हो ममी जान फरहान अंकल क्या गुड मॉर्निंग यासमीन अंटी गुड मॉर्निंग बेटा यासमीन अंटी जान घर पर है बच्चो जान अभी फारिग नहीं है मुझे जान के साथ कुछ काम है थोड़ी देर तक आ जाएगा ग्राउंड में ठीक है यासमीन अंटी अल्ला हाफिस अल्ला हाफिस बच्चो खुब एंजॉय करना हाँ मैंने कोई काम करना है क्या क्या काम है अम्मी को जान से बात करनी है और क्या काम हो सकता है भला ऐसी क्या चीज है जो तुम्हें डिस्टर्ब कर रही है बेटा चलो जल्दी से बताओ अपने दोस्तों के साथ खेलने क्यों नहीं जाना चाते मैं असल मैं अपने दोस्तों के साथ खेलना चाता हूँ मगर फरहान अंकल देख रहेंगे मुझे हम्म साथ वाले फरहान अंकल जी हाँ कल खेलते हुए मुझसे उनकी खिड़की का शीशा तूट गया उनको बहुत गुसा आया अमीजान फरहान अंकल इतने गुसे वले अंकल क्यों है क्या बहुत गुसा किया जी इती उन्ची वाज में बोले कि मुझे भागती हुए अवाज आई कहां भाग रहे थे तुम पीछे वले ग्राउंड की तरफ जब शीशा तूटा तो मैं फरहान अंकल के डर से भाग गया ओ मतलब तुमने सौरी नहीं बोला नहीं मेंने नहीं बोला क्या करता बहुत डर गया था और इसी वज़ा से फरहान अंकल का सामना नहीं करना चाहते है ना जी हाँ क्या ऐसे ही फरहान अंकल से चुपते रहोगे जान पता नहीं मगर इस तरह चुपते रहना सही बात नहीं है तुम्हें इस मुश्किल से निकालने का हल है मेरे पास क्या फरहान अंकल से माफी मांग लो मगर मैं ऐसे कैसे करूँ, वो गुसा करेंगे बिलकुल नहीं करेंगे, तुम्हें वो करना चाहिए जो सही है मगर वो थोड़ा सा तो गुसा करेंगे डर रहे हो जी हाँ फिकर ना करो, फरहान अंकल को अगर जल्दी गुसा आता है, तो जल्दी उतर भी जाता है जब उन्हें लगेगा कि तुम शर्मिंदा हो, तो वो तुम्हें माफ कर देंगे वाकी में? अफ कोर्स फरहान अंकल से सौरी केने के लिए उनके घर गया मुझे से उनके बेल नहीं बजाई जा रही थी घर पे नहीं है ओ, जान बेटा, कैसे हो तुम? ठीक हूँ क्या हुआ? कोई मसला है क्या? फरहान अंकल, मैंने वो कहना था आप से सौरी कहना था सौरी? किस लिए? शीशा तोड़ा था ना, उसे लिए याद आ गया, कोफ़ते? याद नहीं आ रहा था, कोफ़ते बनाऊंगा कोफ़ते बनाऊंगा, तुम भी खाओगे क्या? कोफ़ते? कोफ़ते कहां से आ गए? काफी देर से सोच रहा था कि क्या बनाऊं बहुत भूग लग रही है, कोफ़ते बनाऊंगा, मज़ेदार से कोफ़ते हाँ, यानि कि आपका मुझ पर गुसा नहीं है? क्या कह रहे हो, गुसा? जी हाँ शीशा तोड़ने की वज़ा से कोई बात नहीं, एक शीशा ही तो था तूट गया, मैंने निया लगवा भी लिया है, मुझे वैसे भी कम गुसा आता है मगर उस लक्त तो आपने गुसा किया था हद हो गई है जान, मैं तो ज्यादा गुसा करता ही नहीं हूँ लगता है आप बूल गए है, तब आपने बहुत गुसा किया था हो सकता है थोड़ी उंची आवाज में बोल गया हूँ तुम्हारे भाग जाने पर मुझे बहुत गुसा आया था मगर अब तुम्हारा सौरी कहना मुझे बहुत अच्छा लगा खेर छोड़ो, अभी मुझे मस्यदार से कौफते भी बनाने है बना के तुम लोगों के घर भी भिजवा दूँगा, ठीक है? ठैंक यू, ओ, शुकर है आप नराज नहीं हुए फरहान अंकल हाँ जान आपको कुछ कह सकता हूँ क्या? बोलो आप बहुत अजीब अंकल है अजीब? जी हाँ अजीब हाँ, और दिल के बहुत अच्छे हैं आप